किसानों का करजा माफ करेंगे दस दिन के अंदर ये करेंगे वो करेंगे घोषना पत्र नहीं वचन पत्र देते हैं लेकिन किसानों के साथ धोगा किया कोई एक भी वादा पूरा नहीं किया और इसलिए प्रदेश की जंता की बद्दुआएं लगी गरीबों की किसानों की हा क्या क्या होती ऑप बोनिंग करने से ले कर גपार दवाई से लेकर बेचने तक किस प्रकार उन्सक फूझना पड़ता है और इसलिए जब लें अधे किसान के एक पतर कृस्री मंत्री बनता है यहां प्रधान के लिए प्रदेश और देश के विकास के लिए हमने नीतियों में परिवक्तन किया जो नीतियां गाओं गरीब और किसान के अहित में थी उनको हमने हटाया और गाओं गरीब और किसान के हित में प्रदेश इंदोर में भी जापर डलवाई जहां जहां नकली बीज दवाई खाता हुआ कर भई किये अभी तक लगबग 88-80 एफाइयार हो चुकी दो साल के अंदर जो कभी 50 साल में नहीं हो योगी इतने और उसके कारण खाद बीज दवाई में जो गड़बड़ियां थी उसमें बहुत कुछ सुधार करने में हमें सफलता मिलिए मैं करवल से कह सकता हूं कि दूसरा किसान की फसल जो होती है जो खरीदी की नियम थे वो गड़बड़ थे कमलना जी जो मुख्यमंति थे अधिकारियों ने उनको खुछ करने के लिए छिंदवाड़ा में 19 कुंटल प्रती एक्टर चना खरीदा प्रधान मंत्री आवाज बन चुके हैं पक्के और सीधे कितान गरीबों के खातों में जा रहा एक पैसा भी कोई नहीं खा सकता है और यह भी नहीं जो हिद्गराई हैं उन्होंने भी कहीं मोटसाइकल ले ली ती यह कर लिए उनके खिलाभ भी कारवई किये ताकि मकान बन के पास रहने के लिए जगे नहीं उनको जगे देंगे उनको प्रधान मंति आवास देंगे दोजार चुछ तक सब को आवास हो जाएंगे यह परधान मंति नरेंद मोटी जी का संकल पर यही महात्मा गांदी जी रामर सजीदों ने सोचा था तो जो काम साथ साल में नहीं सारे 9 करोड़ गेस्टंग की चूला देदिया जो मामरी मातवें ने चूला पूपूपूप के आंके ख़रा वजाती थी उनको दिया तो कांग्रेस को तो बात करने का राजनिति करने का कोई नेतिकारी नहीं प्रदान माली काना हक नहीं है मतलब रहने को हटा नहीं सकता मेरा मकान अगर एक लाग का है पांच कोड़का है एक रूपे की बैंक लोन नहीं देगा एक रूपे की प्रोक dop नहीं देगा एक रूपे की लिमिट नहीं मिलेगी एक रूपे की साल्वेंसी नहीं बनेगी उसलिए गाउं पिछड़ गए मुठी बर सहर के लोग सहर की प्रापर्टी की वेली होने से बेंक लोन देती है जमाना दू लिमिट मिलती साली इसलिए वुद्योग धंदे व्यापर वे उससा सबसिडी लेकर आगे बढ़ गए तो गाउं हमारा प अब पलायन रुकेगा गाउं में इंडर्स्टी लगेगी किसान का बेटा ही लगाएगा इसके लिए प्रधान मंतिजी ने क्रसी अदों सचना विकास के लिए एक लाग करोड की रौस्ता किये दस हजार क्रसी उत्पादक सम्हू बनेंगे हर ब्लाज में कलेक्टर और किसान की बात नहीं कि मेरे खेट में नहीं कि नहीं हुआ है कि कोई विपक्ष की दो मांग छोड़ दो विपक्ष को तो होसी नहीं लेकिन किसान भी नीचला पाया को किसान को उसके पहले हम पहुंच गए खेटों और एक सब्सक्राइब कराकर दिया तो आर बीशी छह चार और खराब होती नजरहें लेंगे और बीमा की रहाशीव दिलाएंगे ताकि किसान को जित्ती चती वह उसकी पूर्टी हो जाता कि किसान को घाटा ना हो क्योंकि हमारा मानना कि किसान जो खेती करता है वो सिर्प अपने परिवार के लिए नहीं करता हुँ समाज और देश के लिए करता है अभी कोरोना के संकट में ने देखा जो जंदे व्यापार व्यावसाइस बंद हो गया तो खेती ती जो चालू थी उसके काड़ हमको दोनों टाइम भोजन सब्जी और दूद मिला और अर्थव्य वस्ता भी देश की क्रसी के बिए आदर पिटिकी रही और इसलिए किसान की छतीराष्ट की संक पूरा किया और सलिए हमारा प्रदेश का कैसान संतुष्ट है और हमें संतोष और हमारा मंत्री बनना सपन नहीं सार्थ करोड में अगर में क्रसी मंत्री नहीं होता शिवडराजी मुदी जी 13 साल भाजय पाँ वो दो साल आने को माल लो फिछ उत्तरवा बर चल राग अम्रत महुस्थ हम तुलना करें साथ साल बनां तेरा साल की तुम्हें दावे के साथ के सकता हूं कि हर छेत में भारती जन्ता पार्टी का प्रवा भारी है मात्मा गांडीजी के सपनों को कांग्रेश ने साकार नहीं के नक्लि गांडी बन करा जाज तो में भारती जी हैं जिन्हों समय को छाकािर का सभारत कि गरीबों को पक्काहि टील्द engaging एक निद्रावास आती थी उसमें कुष्टी परसेंट से ज़ादा पईसे खाजातेते थे राजिव गांदी जी के ते हो तै मैं दिल्ली से एक टिल्पा बहूता हूँ में आते हैं 15 पैसे रेते पिच्छा सी परिजे सत्ता के दलाल खजाते सत्ता भी उनकी ती दलाल भी उनकी ते मोदी जी केतने खाऊंगा ना खाने दूंगा इसलिए जन्दन खाते खुलवाई सीधे खातों में पैसा आ रहा है और इसके गाण बनवासी जो जिनको सबस्यादा आफशकता है उनको भी मिलेगा और वीमा जिनका केसस होता है उनको होता था लेकिन हमने घर घर जाकर वीमा कराया और रहएवार के दिन दो पार बैंख खुलवाई दो रहईवार फर्वरी में 15 फर्वरी के पहले पूरे तयारी करके हम किसानों को बीमा देंगे जो सोयाबिन की फसल 2000 किसमें खराब हुई थी लगबग 7600 क्रोड से जदिकरासी उनके खातों में डाल देंगे मुख्यमंतर जी एक क्लिक दमाएंगे किसानों के खातों में चल जाएगी यह किसानों की सरकार जो हम कहते हैं इस बार अभी रभी में बेमोसम बारिस हो गई ओले गिर गए फसल खराब हुई और ओले में एक साथ पटवारी हलका ही काई है लेकिन कभी भी पूरे पटवारी ह हलके की होती है जब में राज उसमंति था तब तैसील ही काई थी जब अटल जीने प्रधान मंती फसल भी मा यह लागो के थी चुकि मैं किसान का भी अगर एक पटवारी हलके में फसल करा वही है दस एकड़ की यह पाच एकड़ दो एक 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 दो उसको भी हम भी मा करसी विबाग भी मा कंपनी को सुचित कर या किसान की मेरी फसल कराव हुई है और उसको अधिस उचित कर दे तो भी मा उसको ततकल 25% मिल जाएगा और उसके बाद जब आना वारी आएगी उस समय पूरा मिलेगा तो इंडिजवल एक किसान का भी नुकसान होगा तो भी मा म संतुष्ट हो गाउं के पांच परमेशर पांच लोगों के पंचात के अंदर काफी रखी जाएगी ताकि यह काफी पंचात में रहे रेक काफी किसान के बाद भी रहे संत्रों के फटवारी कलेक्टर तरह बदल ना पाए और कोई भढ़का ना सके पहली बार किसी ने बीशेए कि सानके खेती गाट taraf का दंदा बनी चोटे एक लिए यह बरदान के ऊहकर न्रहे प्यांप मोदी जी गरीब किसान के लिए यह लाखों के लिए 86% किसानों के लिए बगवान है कि जीवन पनbyत्वाना है ऐट मत्य पर रोक लागए इससे रुकिए इससे घड़े की खेती रुकिए और किसान को कर्ज मुक्त किया है वो इसलिए मैं प्रधान मंत्री जी का और मुख्य मंत्री जी का मद्य प्रदेश के किसानों के और से धन्यवाद करता हूँ अभी तक मद्य प्रदेश में तेरह हजार 4501 करोड प्रधान मंति किसान ओमान निदी में और 3เ Malin करोड मुख्य मंतिक किसान स्टम्भान निदी में दिए खुके इस प्रकार 16,500 2 करोड में रुपया किसानों के खातों में जा चुका है छोटे किसानों को जिन को जरुबत है इसी के दाद बीमा की बात करें कांग्रेस केती हैं किसान हीते सी हैं पंदरा मेने सरकार मेरे अठारा का रभी का खरीब उन्निस का उन्निस रभी का कमल नाजी नाग जैसे पेठेते हैं नाग कुंडली मार के बल्ल भौन में एक रुपया प्रीमियम जमानी किया ने एक रुपया किसान को दिया जैसे ही भारती जन्ता पार्टी की सरकाराई जिवराजी मुक्यबंती बने हमने रासी थी और 9388 करोड से भी अधिक रासी किसानों के खातों में बढ़ चुके हैं जो कमलनाजी को देना था कांग्रेश की सरकार को देना था इन्होंने नहीं दिया वो हमने दे दिया और इस वर्स 2020 खरीब का फसल जब फसल में बीमारी आई तो हमने भीमा की तारिक बढ़ाते गए बीमा की तारिक बढ़ाते बढ़ाते एक भार नहीं, दो बार नहीं तीन बार बढ़ाई फसल खराब हो गई उसके भाद बीमा कराए देश में ने दुनिया में फैला हो दारा है किसान के थे वन ग्राम का बीमा नहीं होता जबकि सफस्टी जरुशत है बन वासियों को 1 g rame का बीमा इसलिए नहीं होता क्योंकि जो बीमा की काई यह वो पत्वारी हलका पत्वारी हलका राजस g rame में होता है बन g rame में होता में हर्दा और स्योर का जो नर्वधा में बाड़ा आई थी तो मेरे आप में उका कि किसान उसे का कि तुमिघांगा केहां केुमारा वीमा न राम् DAVIDि नहीं को एक तो उसे लिंक करा दिया तो उनका भीमा हो गया अब पूरे प्रदेश का देश में पहला राज यहां वन ग्राम का भी भीमा हो रहा है प्रदान मंति नरेंद मोदी जी ने दिसंबर दो हजार अठारा से किसानों की समस्या क्या है इसको समझा और एक नया कानू लाए नहीं य योजनल आये प्रदान मंति किसान सम्मान निठी को साल में तीन किस्तों में 60000 किसान के खाते में डेलते हैं 22 किसान पती पतनी नावाल इक बच्चा हैं stop अगर उसके एक किसाने चार बेटे हैं और वो भी बाली के उनके खाते अलग हैं चारों बेटों को भी दड़ छेचाजार मिलेंगे उनमेने जैसे वादाए कि स्यस्यासी प्रतिस्द किसान हमारे चोटे मद्धी प्रतिस्स में 144000 किसान इसमें 3735000 किसाने आसे पांदा एकर 5 एकर 5 एकर से नाज मेंटे io यह हैं लेकिन लोग किसान उसी को मानते GG किसान घाटक की कियों करता दो इसके लिए खाली को रहता है और उसके लिए नीतियों में परिवर्तन किया है योजनाय बनाई और इसलिए किसान संभान दीप्रार्ण की अभी तक, एक लाक असी हजार करोड, 11 करोड किसानों के खातों में डाल चुके हैं, यह दो-दो हजार करके, अब कांग्रेसी निता केते हैं, दो-दो हजार उपर टि से क्या होता है, अरे भाईया आप लोग चान्दी की चम्मच लेके पैदा हूँ हैं, इसलिए आपके 86 लाग हैं उनके लिए 2000 करके 6000 किसान सम्माने दी और मुख्य मंत्री 2020 सितंबर से हमने सुरू किये 4000 किस्तों में 2000 करके 10,000 एक साल में किसान को मिल रहे हैं यह 10,000 छोटे किसान के लिए 10 लाग के बराबर है इस से उसको खाद बीज दवाई जो कांग्रेस के सिराज में 18% ब्याज पर बैंक से मिलता था और 10 रुपे सेकड़ा महीं ने खा बजार से मिलता सावकारों से उसके कांड़ खाटे की खेती करता था उसके उपर चड़ बेट ते जैसे फसल आई फसल बेट तो जबुरी में उसको उने पोने भाव में बेचना पड़ता था लेकिन भारती जनता पार्टी के सरकार में प्रदान मंति नरेंद मोदी जी और शिवराज जी के निकत्त में परिवर्तन कर दिया और इसलिए खाद उसको उधार लेने की जरवत नहीं पैंक से ने साहुकार से नबीज उधार लेने की जर्वत ने यह च्छी तास हजार में छोटे किसां जिसके बाद एक एकर तीन धाई तीन पांच एकर देमीन है उसको पूरा और घरलू समान भी किराने का भी आ जाता है कोई कर जिसलिए वो कर्ज मुक्त है किसी प्रकार सरसो तेरा कुंटल जबकि साथ किलिमेटर से किसान बेचने आता एक टाली में साथ कुंटल आ सकता लेकिन पच्चीस इलाना तो डाय टायर डीजल तीन-तीन बार खर्च होता था वह हमने बदलवाया भारसरकार से और उसके कारण किसान की पूरी फसल हमने खरीजना लगे तो व्यापारी को माननी मिल मंदी में तो उद्योगों को सप्लाएं नहीं हो तो उद्योग बन होने की कगार पागए ने डिमांड बढ़ गई तो जो उने-पोने भाव पर खरीटे थे कीमत कम होती थी वह कीमत बढ़ गई बलकि मस्पी की मांग चल रही सब जगे ग्यारेंटी हमने ऐसी नीती परिव एक दिन में 25 कुंटल की जगें हमने अनलिमिटेड कर दिया जित्ता किसान का पंजियन उतना खरीदेंगे और उसके कारण और 25-35-56 हो गई चना 34-500 था वो पांच-जार से उपर हो गया और पहले एक महीने के अंदर हमने एक हजार क्रोड किसान को ज़्यादा दिला है अगले साल हमने गोशना की कि हम मई में खरीदी आती थी अब जैसे फसल आईगी रभी की चना सर्सों मसूर मसूर जनवरी फरवरी में ओने सर्सों मौरी मार्च में खरीदी आती थी मैं मैं मही में और चना फरवरी में खरीदी जाता था मही इसके काल किसान जो मारा 86 परसेंट चोटा है पांच एकर से नीचे दसेकर वो रखी नहीं पाता था मंडी में मजबूरी मेजना पड़ता था इसलिए भाव कम होते हैं क्योंकि माल ज्यादा होता था पूर्ती ज्यादा होती थी मांग कम होती तो रेट गिरते तो जब किसान की फसल आती थी तब रेट कम हो जाते जब किसान के हाँ से फसल निकल जाती तो रेट डबल हो जाते किसान पच्छा था था मुंटी वर लोग व्यापारी उस जो कोती कमाते थे हमने उस नीतीम परिवर्तन किया और उसके कारण इस बार 15 मार से खरीदी सुरू की थी हमने फिछले वर और उसके क किसानों को जड़ा दिलाए यह हमारी सबसे बड़ी उपलब दी दस हाजार करोड हिंग लगाना फिटकरी और रंग आगे चोका जो मुठी वर व्यापारी उद्योगपती कमाते थे वो किसानों को दिया यह सत्ता परिवर्तन से व्यवस्ता परिवर्तन और हम कहते हैं हम ग